आज के इस Home Tour पार्ट टू में मैं आपको अपने पूरे कंप्लीट घर का टूर देने वाली हूँ, जिसमें बेडरूम्स, किचन और टेरेस और ऊपर के जितने भी रूम्स हैं सभी मैं आपको आज दिखाऊंगी। तो आप आज का वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। आज आपको मिलेगा मेरे घर का complete tour. Hello everyone and welcome back to my channel. Home tour part one में मैंने आपको अपने लिविंग रूम का पूरा टूर दिया था, डिटेल टूर दिया था और बिल्कुल लिविंग रूम के बाजू में ही मेरा है किचन। तो चलिए एंटर करते हैं मेरे किचन में। बहुत ही छोटा सा किचन है ये, मेरे किचन का एंट्रेंस है। तो बिल्कुल एंट्रेंस में जैसे ही हम एंटर होते हैं ना किचन में, तो यहाँ पे वॉल पे एक कैबिनेट बना हुआ है और उसको ही मैं अब बिल्कुल अपने छोटे से पेंट्री की तरह यूज़ करती हूँ, क्योंकि मेरे मोस्टली सारे ग्रोसरीज़ यहाँ पे ही स्टोर्ड रहते हैं। तो डिटेल टूर मैं आपको कभी और दूंगी, मेरे किचन का सारे कैबिनेट्स ओपन करके और ट्रॉलीज़ ओपन करके ज़रूर दिखाऊंगी, लेकिन आज मैं सिर्फ टाइम की कमी के कारण मैं आज आपको पूरा डिटेल नहीं दिखा रही हूँ। तो बस ये एंट्रेंस में मैंने आपको अपना ये जो वॉल पे कैबिनेट लगा हुआ है वो दिखाया है। और क्योंकि मेरा किचन छोटा है इसलिए मैंने काफ़ी सारे वॉल स्पेस को यूज़ किया हुआ है और ये सारे मैंने ऑर्गेनाइज़र्स लगाए हुए हैं। जो ये ब्लू बास्केट्स आप देख रहे हैं ना, ये बहुत ही अच्छे बास्केट हैं और इसमें काफ़ी सारा सामान स्टोर करके मैं रख सकती हूँ। छोटी-छोटी चीज़ें, इनफैक्ट बड़ी चीज़ें भी मैं इसमें रखती हूँ, जैसे कि ट्रेज़ और चॉपिंग बोर्ड्स बहुत ईजीली इसमें स्टोर हो जाते हैं। और ये है मेरा काउंटर और यहाँ पे मैंने ये रैक रखा हुआ है, ये भी मैंने अपने वीडियोस में बहुत बार आपको दिखाया है। और इसमें मैंने रखा है अपना माइक्रोवेव और जो भी मुझे डेली यूज़ में आती है ना चीज़ें वो मैंने यहाँ पे रखी हुई है, जैसे टी, शुगर, राई, जीरा, ये सारे छोटे-मोटे मसाले। और उसके ही बाजू में बिल्कुल एक छोटे से वुडन रैक में मैंने अपने ऑयल रखे हुए हैं। अगर आपके किचन में स्टोरेज की कमी हो या स्पेस की कमी हो तो जितना हो सके अपना वर्टिकल स्पेस ज़रूर यूज़ कीजिए और जो वॉल स्पेस है ना उस पर ज़्यादातर अपने सामान रखिए। तो आपका जो काउंटर रहेगा ना उस पर आपको बहुत ज़्यादा फ्री स्पेस मिल जाएगा बाकी दूसरे कामों के लिए। तो मैंने सिंक का जो स्पेस है मेरा वहाँ पर भी मैंने रैक्स जो भी है मैंने वॉल पे लगा के रखे हैं, टाइल्स पे लगा के रखे हैं और कुछ मैंने ऑर्गेनाइजर्स भी यूज़ किए हैं, जैसे ये अंडर शेल्फ ऑर्गेनाइज़र। तो इस तरह से अब यहाँ पे जो डिश वॉशर है, क्योंकि मेरे यहाँ पे यूटिलिटी एरिया नहीं है सेपरेट, और तो मैंने डिश वॉशर बिल्कुल किचन के अंदर ही रखा है और ये एक खाली स्पेस था वहाँ पे मैंने डिश वॉशर को आ, किसी तरह से एडजस्ट कर लिया है। और डिश वॉशर के बिल्कुल साइड में मैंने एक बैम्बू रैक रखा हुआ है और ये सेम रैक मेरे पास लिविंग रूम में भी है, तो ये ऐसे मेरे पास दो रैक्स हैं। तो अगर कैबिनेट्स नहीं हैं तो इस तरह के रैक्स बहुत ही यूज़फुल होते हैं। इसमें का, काफ़ी सारा मेरा सामान आ जाता है जो कि काउंटर का बहुत ज़्यादा स्पेस ले लेता है। तो यहाँ पे जब मैं सामान रख देती हूँ तो मेरा काउंटर काफ़ी मुझे फ्री मिल जाता है दूसरे बाकी कामों के लिए, कुकिंग के लिए या फिर कुछ भी जैसे हम कुछ प्रिपरेशन करते हैं उसके लिए, कटिंग चॉपिंग के लिए। और यहाँ भी मैंने वर्टिकल स्पेस यूज़ किया है। कई सारे मैंने जो अपने कटलरीज़ हैं वो हैंग करके रखा है ऑर्गेनाइज़र्स में।
ये मेरे किचन के दूसरे साइड का जो काउंटर है वो है, यहाँ पे मैंने अपना ओटीजी रखा हुआ है और एयर फ्रायर रखा हुआ है और उसके ऊपर एक माइक्रोवेव के लिए मैंने शेल्फ़ बनाया था। लेकिन वो माइक्रोवेव मैं ऊपर रखती थी तो मेरी बेटी का हाथ वहाँ पे नहीं पहुँचता था। अगर उसको पानी गर्म करने के लिए चाहिए या कुछ भी चीज़ें गर्म रीहीट करने के लिए चाहिए तो वो इसलिए मैंने नीचे उसको रख दिया है सो that वो भी अपने आप यूज़ कर सके। तो ये है मेरा ओटीजी और ओटीजी के ऊपर भी मैंने कुछ चीज़ें रखी हुई हैं सो that ये वाला स्पेस भी यूटिलाइज़ हो जाए। तो ये है मेरा छोटा सा किचन जिसमें मैंने कुछ ऑर्गेनाइज़र्स और वर्टिकल स्पेस यूज़ करके इसे ऑर्गेनाइज़ करके रखा हुआ है सो that मुझे स्पेस की कमी ना हो जब भी मैं काम करूँ। गार्बेज बैग्स के जो रोल होते हैं उनको भी मैंने वॉल पे लगा के रखा है, कुछ एडिसिव स्टिकर्स यूज़ किए हैं, हुक्स यूज़ किए हैं सो that वो वहाँ पे अच्छे से रहे और बाकी स्पेस फ्री रहे। तो अब चलते हैं किचन के बाहर मेरे फर्स्ट बेडरूम की तरफ। तो ये है मेरी बेटी का बेडरूम जो मोस्टली यूज़ होता है पढ़ने के लिए और खेलने के लिए। ये बेडरूम में बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है, इसीलिए वॉल पे ही सारे जो कबर्ड्स हैं, जो वार्डरोब्स हैं वो बनाया हुआ है। और मैंने एक छोटा सा जो फोल्डेबल टेबल होता है ना वो लगाया हुआ है एज अ स्टडी टेबल, उसको मेरी बेटी यूज़ करती है। और छोटे-छोटे मैंने बास्केट्स लगाए हुए हैं जो कि हम छोटे-मोटे सामान उसमें रख सकते हैं। साइड टेबल के लिए बिल्कुल भी स्पेस नहीं है तो यहाँ पे साइड टेबल नहीं रखा है। जो मेन स्टडी टेबल है वो मैंने आपको लिविंग रूम में दिखाया था, वो मैंने लिविंग रूम में रखा है क्योंकि वहाँ पे काफ़ी सारी स्पेस थी और यहाँ पे वो एडजस्ट नहीं हो रहा था। तो जब भी उसे ज़्यादा जो भी यूज़ करना रहता है बुक्स वगैरह तो वो वहाँ पे यूज़ करती है, लैपटॉप एंड जो भी है वो वहाँ पे यूज़ करती है ज़्यादा। लेकिन छोटी मोटी जो रिविज़न और राइटिंग वर्क रहता है तो वो यहाँ बैठ के अपने रूम में करती है। इस बेडरूम से बाहर निकल के हमारा जो मास्टर बेडरूम है उसका बाथरूम है। तो बाथरूम मैं बहुत ज़्यादा नहीं दिखाऊँगी आपको, थोड़ा सा दिखाऊंगी और ये डिटेल मैं आपको कभी और दिखाऊंगी किसी और दिन। तो ये है हमारा मास्टर बेडरूम जो कि ये जो बाथरूम है वो बिल्कुल उसके बाजू में है और ये भी बहुत ही सिंपल रखा है। मोस्टली मैंने बेडरूम्स में बहुत ज़्यादा डेकोरेशन नहीं किया है क्योंकि ना यहाँ पे हम रेस्ट के लिए आते हैं और बहुत ज़्यादा सामान होने पे उनको बहुत ज़्यादा क्लीनिंग भी लगती है। आप जितना डेकोरेशन का सामान रखेंगे उतना ज़्यादा आपको मेंटेन करना पड़ेगा, क्लीनिंग करनी पड़ेगी। तो हमने यहाँ पे बहुत ही कम सामान रखा है क्योंकि जो हमारा बेड है वो भी बड़ा है और तो बहुत ज़्यादा स्पेस भी नहीं बचता है। यहाँ भी वार्डरोब्स वॉल में ही अटैच्ड हैं और स्लाइडिंग डोर है और बस मैंने बहुत ही कम, आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ भी डेकोरेशन यहाँ पे नहीं किया है, बहुत ही सिंपल सा रखा है, बहुत ज़्यादा पिलोज़ एंड कुशन्स यूज़ नहीं किए हैं। इस बेडरूम में अटैच्ड एक छोटी सी बालकनी है। मैं पहले बहुत ज़्यादा प्लांट्स रखा करती थी बट अभी मेरे से मेंटेन नहीं हो पाता है तो मैंने बस थोड़े बहुत ही प्लांट्स रखे हैं जो इजी टू मेंटेन है, उनको ज़्यादा केयर नहीं लगती है, तो बस मैंने इस बालकनी में कुछ प्लांट्स रखे हुए हैं।
और बस ये जो है छोटी सी बालकनी है और ये हमारे जो मेन बेडरूम है उससे अटैच्ड है। जो दूसरा बेडरूम हमने दिखाया था ना, उसमें भी एक बालकनी है जिसको हम लोग मोस्टली यूज़ नहीं करते हैं, तो वो डोर हम लोग हमेशा ही बंद रखते हैं। यहाँ भी मैंने छोटे बास्केट्स यूज़ किए हैं, जो भी छोटा मोटा सामान रहता है, रिमोट, एसी के जो रिमोट्स होते हैं या ईयरफोन होते हैं, अलार्म क्लॉक है, वो सब मैंने यहाँ पे रखा है। और मैंने एक आर्टिफिशियल बास्केट मैंने यहाँ पे लगाया है छोटा बस, और कुछ भी आपको डेकोरेशन यहाँ पे नहीं दिखेगा। तो ये है हमारा सिंपल सा मास्टर बेडरूम, बहुत ही कम डेकोरेशन के साथ और बहुत ही कम सामान के साथ। किचन के बिल्कुल सामने जो स्पेस है उसको मैंने यूज़ किया है फ्रिज रखने के लिए, क्योंकि मेरे पास दो फ्रिज हैं और ये मेरा कैबिनेट जो टूट गया था उसको भी मैंने बिल्कुल किचन के बाहर रखा है और वहीं पे मैं उसमें सामान रखती हूँ। और ये दो फ्रिज भी मैंने किचन के बिल्कुल बाहर रखे हैं और साइड में है शू रैक। तो अब चलते हैं सेकंड फ्लोर पे और ये है हमारी सीढ़ियाँ जिस पे मैंने छोटा मोटा सा डेकोरेशन किया हुआ है। छोटे छोटे मटके जो हैं वो पेंट करके रखे हुए हैं, बहुत ज़्यादा बिल्कुल नहीं किया है। अगेन रीज़न वही है कि इनको मेंटेन करना और क्लीनिंग करने में बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। तो ओकेजनली मैं इसको डेकोरेट करती हूँ कुछ प्लांट्स वगैरह रख के, कभी कोई गेस्ट आते हैं तब मैं ज़रूर से डेकोरेट करती हूँ, लेकिन मैं हमेशा इसको इस तरह से ही रखती हूँ। और यहाँ पे है मेरा वॉशिंग एरिया, यहाँ पे मैंने अपनी वॉशिंग मशीन रखी हुई है और वॉशिंग से रिलेटेड सारे सामान मैंने इस छोटे से रैक में रखा हुआ है और दो बास्केट रखे हैं, इसमें सारे कपड़े मैं सेग्रीगेट करके रखती हूँ और जो कि वॉशिंग के लिए बहुत फिर इजी हो जाता है और बहुत कम टाइम लगता है। आप इजीली मैनेज कर सकते हैं अपनी जितनी भी वॉशिंग है, लॉन्ड्री है, उनको आप इजीली मैनेज कर सकते हैं। और ये है हमारा guest bedroom, first guest bedroom है और ये है काफ़ी, इसका जो साइज़ है ना काफ़ी बड़ा है, बहुत स्पेशियस है ये वाला रूम। और यहाँ पे कपड़े रखने के लिए बहुत सारे वार्डरोब्स हैं और एक जो मेटल की अलमारी होती है ना वो भी मैंने रखा हुआ है। तो काफ़ी सारा स्टोरेज है यहाँ पे। तो मोस्टली मैं जितने भी अपनी साड़ियाँ हैं और जो गर्म कपड़े हैं मैं यहाँ पे स्टोर करके रखती हूँ। और ये वाला जो रूम है बिल्कुल ओपन होता है हमारे टेरेस में, तो ये टेरेस मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। और तो ये रूम इस तरह से दिखता है और यहाँ भी बहुत ज़्यादा डेकोरेशन नहीं है, बहुत ज़्यादा सामान नहीं है, वार्डरोब्स हैं बस और एक बेड है। और कॉर्नर में मैंने एक छोटा सा प्लांट हैंग करके रखा हुआ है। यहाँ पे काफ़ी स्पेस है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा साइड टेबल भी रखा हुआ है और कुछ अपने केक के पिक्चर्स भी यहाँ पे मैंने लगा के रखे हैं। जो भी पहले मैं केक्स बनाती थी उन सब के पिक्चर्स मैंने यहाँ पे लगा के रखे हुए हैं, क्योंकि अभी मुझे टाइम नहीं मिलता है इसलिए मैं ज़्यादा ऑर्डर्स नहीं लेती हूँ, क्योंकि अभी पूरा टाइम मेरा वीडियोस में ही जाता है। तो ये मेरा जो रूम है ऊपर का गेस्ट रूम इस तरह से लगता है और काफ़ी स्पेशियस है जैसा मैंने आपको बताया। और टेरेस भी मैं आपको अभी दिखाऊंगी थोड़ी देर में।
ये रूम में भी अटैच बाथरूम है और इस तरह से ये एक बार मैंने आपको अपने वीडियो में भी दिखाया हुआ है ये वाला बाथरूम और इसका ऑर्गेनाइजेशन भी दिखाया था मैंने, आपके साथ शेयर किया था। तो इस तरह से है ये अटैच्ड बाथरूम। तो अब चलते हैं हमारे सेकंड गेस्ट रूम की तरफ, जिसको मैंने कन्वर्ट कर दिया है एक स्टोर रूम में, क्योंकि स्टोरेज के लिए भी थोड़ी सी स्पेस होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा गेस्ट नहीं आते हैं तो ये रूम बिल्कुल ऐसे ही अनयूज्ड पड़ा रहता है। तो इसलिए इसमें मैं यूज़ कर रही हूँ कई सारे स्टोरेज, तो इसलिए इस रूम को मैं यूटिलाइज़ करती हूँ थोड़े से स्टोरेज के लिए, क्योंकि स्टोरेज के लिए भी थोड़ा स्पेस होना चाहिए। मोस्टली मैं बॉक्सेस यूज़ करती हूँ, जो पार्सल्स में बॉक्सेस आते हैं ना, उसमें मैं सारा सामान अच्छे से स्टोर करके रखती हूँ। उससे जो क्लटर भी नहीं दिखता है और आपका सामान सेफ भी रहता है। और एक रैक मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, ये मेटल रैक है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग रैक है और इस पे मैं रखती हूँ अपने सारे ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक के बॉक्सेस, जिसमें गर्म कपड़े और बेडशीट्स मैं सब स्टोर करके रखती हूँ। तो इससे ये डस्ट भी नहीं आता है और आपका वार्डरोब का स्पेस भी बच जाता है। तो आप इस तरह से जो बॉक्सेस है ना, ये वाले बॉक्सेस आप ओपन रैक्स में इनको रख सकते हैं। ये रूम एक्सरसाइज के लिए भी यूज़ हो जाता है, तो एक्सरसाइज का सामान भी यहीं पे रखा हुआ है। और यहाँ भी है एक छोटी सी अटैच्ड बालकनी और इसमें भी मैंने कुछ छोटे-मोटे प्लांट्स रखे हुए हैं। और क्योंकि मैंने वॉशिंग मशीन यहाँ सेकंड फ्लोर पे रखी हुई है, तो इस रूम को मैं कपड़े सुखाने के लिए भी यूज़ करती हूँ। मुझे बाहर कपड़े सुखाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि यहाँ पे कई सारे बर्ड्स हैं और कपड़ों को बहुत गंदा कर देते हैं और डस्ट भी बहुत आता है, क्योंकि बिल्कुल मेन रोड पे हमारा घर है। तो इसीलिए मैं मोस्टली अपना इस रूम को यूज़ करती हूँ कपड़े सुखाने के लिए। और यहाँ फ़ैन में ना कपड़े बहुत अच्छे से सूख जाते हैं, डस्ट भी नहीं लगता है, गंदे भी नहीं होते हैं और आप कभी भी कपड़े धो के सुखा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि रात के टाइम फिर आपको बाहर निकलना पड़ रहा है। तो घर के अंदर अगर आप रूम यूज़ करते हैं ना कपड़े सुखाने के लिए, तो आप किसी भी टाइम पे कपड़े धो सकते हैं। तो ये है मेरा स्टोर रूम, जो कि एक गेस्ट रूम था और यहाँ पर भी अटैच्ड बाथरूम है। अब मैं आपको दिखाती हूँ मेरा टेरेस। तो टेरेस पे भी मैंने काफ़ी सारे प्लांट्स लगा के रखे हैं। मोस्टली ज़्यादातर प्लांट्स मैंने टेरेस पे ही रखे हैं, क्योंकि यहाँ पे मेंटेन करना इजी है और यहाँ पे मैं जब भी आती हूँ तो फिर पानी वगैरह मैं दे देती हूँ। तो इस तरह से दिखता है मेरा टेरेस और थोड़ा बहुत मैंने डेकोरेशन भी करके रखा है, कुछ डी I wise, और ये भी मैंने आपके साथ एक वीडियो में शेयर किया था। टेरेस और बालकनी कैसे भी हो, अगर आप उसमें छोटे मोटे प्लांट्स लगा दें, थोड़े से प्लांट्स रख दें, तो वो एक अलग ही थोड़ा सा उसमें अट्रैक्शन आ जाता है। तो मैंने भी कुछ प्लांट्स लगाए हुए हैं, मुझे भी काफ़ी शौक़ है, लेकिन टाइम की कमी के कारण मैं बहुत ज़्यादा आजकल प्लांट्स नहीं लगा रही हूँ। बहुत प्यारे प्यारे इसमें फ्लावर्स भी आए हैं। तो इस तरह से ये मेरा जो टेरेस है वो लगता है। सो आई रियली होप आपको ये मेरा सिंपल सा घर पसंद आया होगा। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching and consider subscribing my channel.